Hey guys मैं हूँ अमिद और आज के इस वीडियो में हम आपके सामने पेश करने वाले हैं Unboxing of Xiaomi Redmi 3S Prime शुरुआत बॉक्स से करते हैं टॉप के कॉर्णर में MI की ब्रैंडिंग दी गई है और बीच में फोन के तीनों मॉडल्स के पिक्चर्स दिये गए है नीचे 3S लिखा है लेकिन डिवाइस का नाम 3S Prime है एनिवे आगे बढ़ते हैं साइड में आपको MI की ब्रैंडिंग दी गई है मॉक्स के पीछे आपको कुछ स्पेक्स का ग्यान दिया हुआ है चलिए ग्यान बाटना शुरू करते हैं डिवाइस डियूल से मॉर्ड डियूल स्टैंडबाई के साथ आपको मिलता है प्रोसेसर इसमें आपको स्नेर ब्रैगन 430 ओक्ता कोर 1.4 GHz का आपको इसमें मिलता है GPU इसमें Adreno 505 का मिलता है 3GB RAM और 32GB की इंटर्नल स्टोरेज आपको इसमें मिल जाती है 5 इंच की आपको 720P IPS LCD की डिस्प्लेय मिलती है 13 MP का आपको इसमें rear camera मिलता है with PD autofocus और 5 MP का आपको इसमें front facing camera मिल जाता है 41 MP की आपको इसमें lithium-ion polymer की बैटरी मिलती है और आपको इसमें एक fingerprint scanner भी मिल जाता है MIUI 7 पर आपको ये device चलता हुआ मिलता है और company और company कहते हैं कि future में आपको MIUI 8 का इसमें update गैरेंटेट मिलेगा android version आपको इसमें 6.0.1 marshmallow आपको इसमें मिलता है तो चलिए बिना किसी बक्चोदी के अन्बॉक्स करते हैं बॉक्स के सबसे उपर जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं आपको वो device मिलता है जो कि पकड़ने में काफी अच्छा है और build quality भी इस phone की काफी अच्छी दी गई है moving on शक्तिमान के द्वारा लिखी गई कुछ कविताएं भी आपको इसके साथ मिल जाती है पढ़ लेना काफी deep thought है इन में और आपको साथ में इसके एक SIM ejector tool भी मिलता है जिसकी मदद से आप और SIM निकालने के अलावा इसके काफी अलग फायदे भी हैं वो आप खोदी discover कर लें उसके नीचे आपको charging और data syncing के लिए cable मिल जाता है जो की काफी अच्छी length में तो नहीं है लेकिन काम चला हूँ है दो एंप का power brick मिलता है जो की आपके फोन को दो से तीन गंटे में full charge कर देगा चलो device की बात करते है फोन का design Redmi के बाकी devices के design की तरह ही है हलके full के changes किये गए है फोन के back में आपको sides round मिलते हैं जिसके वजह से फोन पकड़ने में काफी comfortable हो जाता है और इसी वजह से आप device को single handed use कर सकते हैं और device के front में आपको proximity sensor and earpiece for calling और 5 megapixel का front facing camera आपको दिया गया है फोन में 5 inch की display दी गई है और production के नाम पे बाबाजी का ठुलो मिलता है और नीचे की तरफ touch capacity buttons दे गए हैं जो की backlit होते हैं लेकिन ज्यादा bright नहीं है anyway, phone के side में आपको एक hybrid sim slot मिलता है side में आपको volume rocker और lock button मिलता है जिसकी placement बहुत अच्छी दी गई है आप एक हाँच से lock button और volume rocker को आसानी से use कर सकते हो phone की top में आपको 3.5 mm का audio jack मिलता है और साथ में IR blaster IR blaster के बगल में आपको एक noise cancelling microphone मिलता है और पीछे की तरफ 13 megapixel का rear camera उसके साथ में LED flash उसके नीचे आपको एक fingerprint scanner मिलता है और उसके नीचे आपको MIQ branding मिलती है और उसके भी नीचे आपको speaker मिलता है music enjoy करने के लिए या फिर किसी और भी चीज को enjoy कर सकते हैं bottom of the device आपको एक charging port और एक microphone मिलता है कॉलिंग के लिए चलिए इसे boot कर देते है पहले fingerprint आइट कर लेते है जैसा कि आप देख सकते हैं कि fingerprint काफी जल्दी रीड कर रहा है so guys device boot हो गया है सबसे पहले UI की बात करते है UI आपको बाकी MI के devices की तरह ही मिलता है आपको इसमें कोई भी app menu का option नहीं मिलता है आपको इसमें themes का option मिलता है यानि आप अपने devices को अपने हैसाब से changes कर सकते है android version आपको इसमें 6.0.1 marshmallow आपको मिलता है with MIUI 7 top of it और future में आप इसको MIUI 8 पे update भी कर सकते हैं RAM के बारे में बात करें तो आपको first boot में 3GB RAM में से 2GB RAM ही free मिलता है जो कि काफी फाइदे मन दोगा multitasking और gaming के लिए storage के department में आपको 32GB में से 24.5GB मिलता है जो कि काफी अच्छी बात है आपको इसमें कुछ pre-install apps भी मिल जिन में से कुछ को आप uninstall भी कर सकते है notification के लिए आपको home कीगे नीचे आपको LED light मिलता है जिसको आप 7 colors तक modify कर सकते हैं यानी customize कर सकते है camera की बात की जाए तो 13 megapixel कर रहे है camera मिलता है आपको with PD autofocus इसका autofocus काफी अच्छा perform करता है इस price range के हिजाब से shutter speed भी काफी अच्छी दी गई है video recording आप इसमें 1080p यानी full HD तक कर सकते है video mode में आपको सिर्फ एक time lapse का ही option मिलता है photos के लिए कई सारे आपको pre install filters मिलते है आप जैसे चाहें उसे वैसे use कर सकते है आपको कुछ modes में मिलते है photos में जैसे manual, ht, timer, beauty, panorama, straighten and scene so guys इस video में इतना ही अगर आपको इस video पसंद आया तो like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए हमारे channel को so thank you guys for watching this video goodbye and have a nice day